Silkworm. Silkworms are insects which belong to phylum Arthropoda, class Insecta, order Lepidoptera, family Bombycidae, genus Bombyx and species Mori. So the name of this insect is Bombyx mori. ये जो Silkworm है ये सिल्क प्रोडक्शन करता है। बहुत सारे इंसेक्ट्स हैं जो सिल्क की प्रोडक्शन करते हैं, लेकिन जो डोमेस्टिक Silkworm जिसको घर में भी पाला जा सकता है, ये मलबरी प्लांट्स के ऊपर फीड करता है। सबसे ज़्यादा सिल्क की जो प्रोडक्शन है वो इसी से हासिल की जा रही है। ये जो इंसेक्ट्स हैं इनके अंदर एक ग्लैंड्स का पेयर होता है जिसको सिल्क ग्लैंड कहते हैं। ये जो सिल्क ग्लैंड का पेयर है, basically it is a modified salivary gland. ये जो मॉडिफाइड सलाइवरी ग्लैंड है ये इन इंसेक्ट्स के अंदर सिल्क की प्रोडक्शन के अंदर इन्वॉल्व है, जो कि सिल्क कॉकून प्रोड्यूस करता है। अब ये इंसेक्ट्स सिल्क स्क्रीट करते हैं। इनिशियली जब ये सिल्क स्क्रीट होता है तो it is in the form of viscous fluid which is forced through opening called spinnerets. ये जो सिल्क की प्रोडक्शन होती है, ये सिल्क एक ओपनिंग जिसको स्पिनर्स कहते हैं उसके जरिए बॉडी से बाहर आता है। इनिशियली सिल्क जब बॉडी से बाहर आता है तो ये लिक्विड फॉर्म के अंदर होता है, लेकिन जैसे ही इसका कांटेक्ट एयर के साथ होता है तो ये सॉलिडिफाई हो जाता है। अब इस सिल्क का जो डायमीटर है ये कितना होगा, ये किस चीज के ऊपर डिपेंड करता है? ये डिपेंड करता है स्पिनर्स के डायमीटर के ऊपर, स्पिनर्स के साइज के ऊपर। जितना उसका साइज होगा, सिल्क का जो डायमीटर है वो भी इसी के ऊपर डिपेंड करेगा। इसका मतलब है कि मुख्तलिफ जो Silkworm है उनके अंदर जो सिल्क प्रोड्यूस होता है उसका जो डायमीटर है वो वेरी कर रहा होता है। उसके अलावा जो बेस्ट नोन सिल्क है वो जो डोमेस्टिकेटेड Silkworm मॉथ है उनसे प्रोड्यूस होता है। ये एक हाईली प्रेशियस मटेरियल है। ये ख्याल किया जाता है कि जो Silkworm रेयरिंग की जो प्रैक्टिस थी जिसको सेरिकल्चर कहते हैं, इसका जो स्टार्ट है वो चाइना से हुआ। उसके बाद ये जो टेक्निक थी ये चाइना से यूरोप के अंदर और फिर वेस्टर्न एशिया के अंदर ट्रांसफर हुई सिक्स्थ सेंचुरी के अंदर। उसके बाद यूएसए के अंदर ये 18वीं सदी के अंदर टेक्नोलॉजी ट्रांसफर हुई। चाइना दुनिया के अंदर सिल्क प्रोड्यूस करने वाला सबसे बड़ा मुल्क है। दूसरे नंबर पर इंडिया आता है। इंडिया के अंदर भी जो सिल्क प्रोडक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा है। इंडिया के अंदर जो सेरिकल्चर इंडस्ट्री है वो काफ़ी डेवलप है। अगर हम सेरिकल्चर इंडस्ट्री इंडिया और पाकिस्तान का कंपैरिजन करें तो पाकिस्तान के अंदर ये इंडस्ट्री बहुत वीक है। यहाँ पे इस इंडस्ट्री ने इतनी तरक्की नहीं की जितनी के चाइना या इंडिया ने की है। अब जो सिल्क है इसके अंदर बहुत सारी क्वालिटीज हैं। इसके बारे में ये ख्याल किया जाता है कि ये बायो स्टील है, यानी इसकी स्ट्रेंथ की बेस के ऊपर इसको बायो स्टील कहा जाता है। ये बहुत ज़्यादा इलास्टिक होता है, इसकी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होती है, इस वजह से इसकी बहुत ज़्यादा एप्लीकेशंस हैं in different fields of life. उसके अलावा जो सिल्क की प्रोडक्शन है वो सबसे ज़्यादा चाइना के अंदर होती है। अब पाकिस्तान के अंदर ये जो सिल्क इंडस्ट्री है ये क्यों तरक्की नहीं कर सकी, उसकी बहुत सारी रीजंस हैं। ऑल्दो कि पाकिस्तान के अंदर जो सिल्क की डिमांड है वो बहुत ज़्यादा है, लेकिन इसके बावजूद हम तकरीबन 70% सिल्क दूसरे कंट्रीज से हासिल करते हैं। अब पाकिस्तान के अंदर इस इंडस्ट्री ने इस वजह से तरक्की नहीं की क्योंकि हमारे कंट्री के अंदर जो ट्रेंड पर्सनल्स हैं वो बहुत कम हैं। दूसरी बात, पाकिस्तान के अंदर जो Silkworm का लोकल स्ट्रेन है उसके अंदर मोर्टेलिटी रेट बहुत ज्यादा है। इससे पहले कि जो Silkworm है इसका लार्वा सिल्क प्रोड्यूस करना शुरू करे, उससे पहले ही मोस्टली जो Silkworm है उनकी डेथ हो जाती है। इसी तरीके से जो हमारे फार्मर्स हैं उनकी जो इकोनॉमिक कंडीशंस हैं वो ठीक नहीं है, क्योंकि आमतौर पर जो Silkworm रेयरिंग है ये रूरल एरियाज के अंदर जो पुअर फैमिलीज हैं वो करती हैं और वो ट्रेडिशनल तरीकों से Silkworm की रेयरिंग करते हैं, जिसकी वजह से इससे इतनी सिल्क प्रोड्यूस नहीं हो सकती जितनी के बाकी जो डेवलप कंट्रीज हैं वो कर रहे हैं, क्योंकि वक्त के साथ साथ बहुत सारी इनोवेशंस आ चुकी हैं। हम सिल्क की क्वालिटी को बढ़ाने के लिए और बम्बिक्स मोरी से इसकी प्रोडक्शन ज़्यादा करने के लिए बहुत सारी एडवांस टेक्निक का इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत सारे इक्विपमेंट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि पुअर फैमिलीज के पास अवेलेबल नहीं है। इस इंडस्ट्री की तरक्की ना करने की एक वजह यह भी है कि पाकिस्तान के अंदर जो सिल्क इंडस्ट्री है ये कभी भी गवर्नमेंट की प्रायोरिटी के अंदर नहीं रही, क्योंकि अगर हम इसके ऊपर फोकस करें तो हम ना सिर्फ जो हमारे लोकल Silkworm है उसके अंदर जो मोर्टेलिटी रेट है उसको मिनिमाइज कर सकते हैं, बल्कि पुअर फैमिलीज और जो फार्मर्स जो इसकी रेयरिंग के अंदर इन्वॉल्व हैं, हम उनको ट्रेन करके इनसे ज़्यादा प्रोडक्शन हासिल कर सकते हैं।